जय हिंद एंड हेलो गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel gyandev host में। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र यानी कि वी एस एस सी ड्राइवर भर्ती ऑनलाइन फॉर्म दो हज़ार तेईस के बारे में कि कैसे आपको इस भर्ती का फॉर्म फिलअप करना है। ये भर्ती आपकी परमानेंट है जिसमें कि आप लोग ऑल इंडिया से अप्लाई कर पाएंगे। तो वीडियो को देखते रहिए। पहले आपको यहाँ पर यह बताया जाएगा कि कौन लोग इसमें एलिजिबल है एंड अगर दो तीन मिनट तक वीडियो को देखने के बाद में आप इसमें एलिजिबल पाए गए तो आप आगे इस वीडियो को देख करके इस फॉर्म को भर लीजिएगा। अब चलिए शुरू करते हैं। गाइज यहाँ पर अभी जो वीडियो में देख सकते हैं हमारी official site jobs Gyan dot in है, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। जैसे ही आप लिंक ओपन करते हैं तो आपके सामने इस भर्ती की जानकारी यहाँ पर भी आ जाएगी, जहां पर आप जानेंगे कि आप लोग इस फॉर्म को सत्ताईस नवंबर दो हज़ार तेईस तक भर पाएंगे। एंड आप सेम जानकारी इंपोर्टेंट लिंक्स के सेक्शन पर अप्लाई ऑनलाइन लिंक के ऊपर क्लिक करके यहां पर आकर के देख सकते हैं, जहां पर आपकी इंपॉर्टेंट डेट्स दी गई है। इसके अलावा आप यहां पर देखेंगे इसमें आपकी लाइट व्हीकल ड्राइवर और हैवी व्हीकल ड्राइवर की पोस्ट है, दोनों के लिए नौ नौ पोस्ट है और किस कैटेगरी में कितनी है वो आप यहां पर चेक कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपसे दसवीं पास की योग्यता, साथ ही अगर आप लाइट व्हीकल ड्राइवर की पोस्ट पर अप्लाई करें तो आपके पास लाइट व्हीकल ड्राइवर का लाइसेंस होना चाहिए और साथ ही तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, यानी कि जो आपका लाइसेंस है वो कम से कम तीन साल पुराना होना चाहिए, फिर आप यहां पर इसमें अप्लाई कर पाएंगे। एंड अगर आप हैवी व्हीकल ड्राइवर पर अप्लाई करते तो आपके पास यहां पर कम से कम तीन ईयर का जो एक्सपीरियंस है वो होना चाहिए और पांच ईयर का अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो और भी अच्छी बात है। और इसकी डिटेल्ड में जानकारी आपको यहां पर दी गई है। हैवी व्हीकल ड्राइवर पर अप्लाई ड्राइवर पर अप्लाई करने के लिए आपके पास में यहां पर एक पब्लिक सर्विस बैच भी होना चाहिए। अब आपने ये जानकारी जानी, इसके बाद में आप यहाँ पर आपकी जो एज लिमिट है वो देख ले। एज लिमिट आपके यहाँ पर पैंतीस साल मैक्सिमम रखी गई है जनरल कैटेगरी कैंडिडेट के लिए, ओ बी सी के लिए अड़तीस, एस सी के लिए चालीस और एस टी के लिए यहाँ पर पैंतीस है। इसके अलावा सैलरी आप देख सकते हैं आपको उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर के तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ दी जाएगी। एंड यहाँ पर सिलेक्शन आपका रिटन टेस्ट और स्किल टेस्ट के द्वारा किया जाएगा। आपका जो एग्जाम पैटर्न है वो यहाँ पर आपको दिया गया है। इसमें अप्लाई करने के लिए आपको एप्लीकेशन फीस भी पे करनी है। सभी कैटेगरी कैंडिडेट को यहाँ पर पांच सौ रुपये एप्लीकेशन फीस पे करनी है, जिसमें जो general O B C category candidate है इनको रिटन टेस्ट देने के बाद में चार सौ रुपये रिफंड कर दिए जाएंगे। एंड जो बाकी कैटेगरी कैंडिडेट है इनको यहाँ पर पूरी की पूरी फीस रिटन टेस्ट देने के बाद में रिफंड कर दी जाएगी। अब चलिए आपने एलिजिबिलिटी के बारे में जान लिया, अभी हम बात करेंगे कि कैसे आपको अप्लाई करना है। तो यहीं पर सबसे ऊपर आपको अप्लाई का ऑप्शन दिया है, आप इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर एक नई वेबसाइट इस तरह से ओपन होगी। यहाँ पर आने के बाद में आपको देखने को मिलेगा नेम, तो जो आपका नाम है वो आप टेंथ के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग यहाँ पर भरिए।
पोस्ट नंबर आपको लाइट व्हीकल ड्राइवर पर अप्लाई करना है या फिर हैवी पर, जिस पर भी करना है वही आप सेलेक्ट कर लीजिए। अपनी ईमेल आईडी यहाँ पर एंटर कीजिए, ये कैप्चा कोड फिल कीजिए एंड then submit कर दीजिए। अब गाइज आपकी ईमेल के ऊपर एक ईमेल गई होगी, उसमें आपको एक लिंक देखने को मिलेगा, वो लिंक आपको ओपन करना है। उसको ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब आप यहाँ पर इसको कंफर्म कर दीजिए। कंफर्म करने के बाद में आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ चुका है जहां पर आप अपना फोटो एंड साइन अपलोड करेंगे। फोटो का जो साइज है तीस के बी से कम रहना चाहिए, डायमेंशन एक सौ पचास वाइड और दो सौ उसकी हाइट रहनी चाहिए। तो आप चूज फाइल के ऊपर क्लिक करके जहां पर भी फोटो फाइल है सेलेक्ट कीजिएगा। एंड यहां पर जैसे कि मैं इस फोटो को एग्जांपल के लिए आपको सेलेक्ट करके दिखा रहा हूं। इसके बाद में यहां पर गाइज नीचे जो आपका सिग्नेचर है वो आप सेलेक्ट करेंगे एंड then फिर अपलोड फोटो एंड सिग्नेचर इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अब आपका यहाँ पर फोटो एंड साइन अपलोड हो चुका है। अभी आप यहाँ पर अपनी अन्य जानकारी फिल करेंगे, जैसे कि यहाँ पर आपको फुल नेम अपना फिर से एंटर करना है टेंथ के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग। इसके बाद में आप यहाँ पर आपका फादर का नेम एंटर करेंगे। डेट ऑफ बर्थ आपकी क्या है वो आप यहाँ पर कैलेंडर के ऊपर क्लिक करके सिलेक्ट कर लीजिएगा। पहले आपका ईयर, फिर यहाँ से आपका मंथ और उसके बाद में डे। Then guys यहाँ पर आपके सामने इंफॉर्मेशन आएगी आपकी जेंडर की, तो आप आपका जेंडर सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पर आपके सामने कि क्या आप एक विडो या डाइवोर्स्ड या फिर वुमेन जुडिशियली सेपरेटेड कैंडिडेट हो, अगर हाँ तो आप यहाँ पर इसमें आंसर कर पाएंगे। बट अगर आपके सामने ऑप्शन एक्टिव नहीं है इसका मतलब आप इसके लिए एलिजिबल नहीं है। अब आपको यहाँ पर पहले अपना सेलेक्ट करना है नेशनलिटी। अब जो भी आपकी नेशनलिटी है बेसिकली इंडियन रहेगी तो आप इंडियन सेलेक्ट कर लेंगे। फिर रिजर्वेशन कैटेगरी आपकी क्या है, general, E W S, O B C, S C, जो भी है वही आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद में क्या विकलांग है और आपकी विकलांगता अगर इनमें से कोई है तो आप टिक कर दीजिए, नहीं तो आपको not applicable टिक करना है। इसके बाद एक्स सर्विसमैन अगर आप है तो यस कीजिए, नहीं तो यहाँ पर भी आपको नो करना है। फिर आपसे पूछा कि currently employed in a government organisation, क्या आप एक गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के अंदर करंटली इंप्लॉयड है, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आप नो करेंगे। फिर क्या आप एक मेरिटोरियस स्पोर्ट्स कैंडिडेट है, अगर हाँ तो यस, नहीं तो यहाँ पर भी आपको नो करना है। एंड then आप यहाँ पर नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद में आपके सामने कॉन्टैक्ट डिटेल आ चुकी है, तो आपका यहाँ पर एड्रेस आपको भरना है। सबसे पहले नियरेस्ट रेलवे स्टेशन, तो आपका नजदीकी रेलवे स्टेशन कौन सा है वो आप यहाँ पर लिखिए। एड्रेस फॉर कॉरेस्पॉन्डेंस यानी कि प्रेजेंट एड्रेस, तो जो भी आपका प्रेजेंट एड्रेस है वो आप यहाँ पर लाइन फर्स्ट टू थ्री और इनके अंदर लिखेंगे। और जो आपकी सिटी है वो सिटी आपको यहाँ पर खुद से एंटर करनी है। आपका पिन कोड क्या है वो पिन कोड आप यहाँ पर डाल देंगे। स्टेट यहाँ से आपको अपनी सेलेक्ट कर लेनी है। फिर आपका जो नंबर है वो आपको डालना है। एंड इसके इस तरफ आप देखेंगे कि परमानेंट एड्रेस है, तो अगर आपका कोरस्पॉन्डेंस यानी कि प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस एक है तो आप यहाँ पर टिक कर देंगे, अगर अलग है तो अनटिक करके अलग से भर दीजिएगा। फिर आप यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने यहाँ पर क्वालिफिकेशन की जानकारी आ चुकी है, तो यहाँ पर आप देखेंगे एग्जाम नेम टेंथ, तो आप यहाँ पर टेंथ ही रहने दें। एंड इसके बाद में ईयर ऑफ पासिंग आपको बताना कि किस साल के अंदर आपने पास की है। एंड फिर यहाँ पर आपका जो बोर्ड है वो आपको सेलेक्ट करना है, तो जैसे कि स्टेट बोर्ड अगर कोई है या फिर सी बी एस ई या फिर आई सी एस ई वो आप सेलेक्ट कर लें।
एंड इसके बाद में आपके नंबर किसके अंदर थे, परसेंटेज या सी जी पी ए वो आप बताएंगे। अगर परसेंटेज तो आपको बताना है ऑब्टेंड परसेंटेज, यानी कि आपको हंड्रेड में से कितनी परसेंटेज आई थी। तो आपने ये जानकारी भरी। इसके बाद में आप यहाँ पर देखेंगे नीचे do you possess valid light vehicle driving licence, अगर हाँ तो यस कीजिए, बेसिकली यस ही रहेगा। फिर do you possess minimum three year experience as light vehicle driver, तो ये कंपलसरी है इसलिए यहाँ पर यस का ऑप्शन है। तो अब आप यहाँ पर नेक्स्ट कर दे। नेक्स्ट करने के बाद में अदर डिटेल आपके सामने, जहाँ पर आपको अकाउंट नंबर की इन्फॉर्मेशन देनी है, जहाँ पर आपकी फीस बाद में रिफंड होगी। तो अकाउंट नंबर आपका क्या है वो आप यहाँ पर लिखेंगे। एंटर अकाउंट नंबर अगेन, आपको अपना नंबर दोबारा यहाँ पर डालना है अकाउंट का। फिर आपका नाम क्या है बैंक अकाउंट के अंदर वो आप लिखिए। अगर आपका खुद का अकाउंट नहीं है तो आप अपने जो गार्जियन है आपका फैमिली मेंबर को या उसका अकाउंट भी दे सकते हैं। इसके बाद में नेम ऑफ the bank और इस फिर यहाँ पर आपको ब्रांच का नाम देना है, जैसे कि यहाँ पर न्यू दिल्ली या फिर कहाँ पर है। I F S C code देना है जो कि आपको आपकी पासबुक के ऊपर मिल जाएगा। नीचे आता है आपका यहाँ पर एक्सपीरियंस का जानकारी, तो टोटल एक्सपीरियंस कितना है वो आपको यहाँ पर बताना है। पहले आप यहाँ पर आपका ईयर सेलेक्ट कीजिए और फिर यहाँ से आपका मंथ सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद अगर आप कोई अन्य रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहते हो तो आप इस बॉक्स के अंदर दे सकते हैं। एडिशनल क्वालिफिकेशन अगर आपके पास कोई है तो आप दे सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर एन ए लिख दीजिए। फिर आता है if selected minimum time required to join, अगर आप सिलेक्ट हो जाते हैं तो आपको कितना टाइम चाहिए ज्वाइन करने के लिए, एक महीना, दो महीने, तीन महीने, तो वो आप सिलेक्ट कर ले। फिर आता है do you opt for written test interview in Hindi yes और नो, क्या आप यहाँ पर हिंदी के अंदर रिटन टेस्ट या इंटरव्यू देना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पर यस करता हूँ। फिर आता है do you agree with the terms and condition, तो आप इसमें भी यस कर दीजिए एंड यहाँ पर टिक कीजिए और टिक करने के बाद में सभी जानकारी चेक करते हुए सबमिट के ऊपर क्लिक कीजिए। अब गाइज आपके सामने आपने जितनी भी जानकारी भरी है उसका प्रीव्यू है, आप यहाँ पर एक एक करके सभी जानकारी चेक कर ले। अगर आपको लग रहा है कि कहीं पर कोई जानकारी स्पेलिंग मिस्टेक है या फिर अन्य कोई मिस्टेक है तो आप बैक के ऊपर क्लिक करके उसको सही कर ले, नहीं तो आप कंफर्म एंड सबमिट के ऊपर क्लिक कर दे। अब इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो सबमिट यहाँ पर हो जाएगा। तो गाइज आप यहाँ पर देख सकते हैं फॉर्म सबमिट हुआ है, बट अभी आपका कुछ प्रोसेस बाकी है। आपको यहाँ पर आपका रजिस्टर नंबर मिला है जो कि आपको नोट कर लेना है। अभी आप यहाँ पर वेरीफाई ओ टी पी इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपकी पोस्ट सेलेक्ट करेंगे, अपनी ईमेल एड्रेस डालेंगे जो कि अभी आपने यहाँ पर रजिस्टर की है, एंड then फिर आप यहाँ पर सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे। तो गाइज आपके नंबर पर एक ओ टी पी गया होगा, वो ओ टी पी आप यहाँ पर डाल दीजिए एंड then अब आपको सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद में आप देखेंगे कि आपका यहाँ पर ओ टी पी वेरीफाई हो चुका है। अब आपको क्या करना है, आप यहाँ पर फिर से इसी पेज पर आइए और अभी आपको मेक पेमेंट इसके ऊपर क्लिक करना है। मेक पेमेंट पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको पेमेंट के पेज पर ट्रांसफर किया जाएगा और आप अपनी एप्लीकेशन फीस जमा कर पाएंगे। जैसे ही आप यहाँ से अपनी एप्लीकेशन फीस जमा कर देंगे तो फिर आप यहाँ पर print application form after making making payment इसके ऊपर क्लिक करके अपना जो फॉर्म का प्रिंट है वो ले सकते हैं। एंड जो मैंने अप्लाई लिंक दिया हुआ ये अप्लाई लिंक ओपन करने के बाद में आप यहाँ पर प्रिंट के ऊपर क्लिक करके यहाँ से भी अपना प्रिंट ले सकते हैं। तो गाइज इस तरह से आप लोग इस फॉर्म को भर पाएंगे। I hope ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर कोई सवाल डाउट रह गया तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। ये थी आपकी ISRO V S S C driver online form दो हज़ार तेईस के बारे में पूरी जानकारी। Thanks for watching. जय हिंद।